हेलो दोस्तों आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि पिछले 24 गंटों में विग्यान के हर शेतर में कितनी आश्यर जनक खोजे हुई है स्वागत हैं आपका Science Tube चैनल में हम पेश कर रहें आपके लिए लेटेस्ट साइंस न्यूज इन हिंदी जो कि पिछले 24 गंटों में घटिद हुई है हर रोज हम आपके लिए लेकर आएंगे Science News का latest edition जिस्से कि आप updated रहें और जिल्दी से काम की जनकरिया आप तक पहुँच सके अगर आप चाहते हैं कि हम यह प्रयास यह सेवा जारी रख सके तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें नोटिफिकेशन वेल को क्लिक करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर भी करें यकीन मानिए दोस्तों आपके प्यार और सहीयोग मिलने पर ही हम यह सेवा जारी रख सकेंगे दोस्तों अगर आपको कोई साइन्स स्टोरी पसंद आए तो प्लीज कमेंट करके अपने थोर्ट्स जरूर शेयर करें ताकि हमारे देश में वे ग्यानिक सोच समझ को बढ़ावा मिले अगर आप एलियन्स से बात करना चाहते हैं तो आपको रेडियो से आगे की कोई टेक्नलोजी इस्तमान करनी होगी कॉस्मास में एलियन सिवलाजेशन्स खुजने के लिए नए तरीके खुजने होगी सिर्फ रेडियो सिंग्नल सुनने से काम नहीं चलेगा इंटरनेशनल जनरल अफ एस्ट्रो बायलोजी में प्रकाशित एक इस्टडी में विग्यान गुर्ण कहा है कि अगर हम कोई उन्हें तक्नीक खोज ले तो हमारी एलियन्स से कंट्रेक्ट करने की संभावना बहुत बढ़ जाएगी अगर इसा नहीं होता है और हम सिर्फ रेडियो सिग्नल ही सुनते रहें तो कोई खास उमीद नहीं हम कभी भी एलियन्स से संपर्क नहीं कर सकेंगे हमारे सूरी का एक जुर्वा भाई भी था एक नई थियोरी जो की एस्ट्रो फिजिकल जेनरल लेटर्स में चपी है कि अनुसार हमारे सूरी का भी एक बाईनरी स्टार था मतलब उसका एक जुनवा तारा भी था जो इक दूसरे के चक्क्र लगाता है विग्यानिक कहते हैं कि सूरी की तरह के तारे एकसर बाईनरी पेर्स में पाई जाती है सोल मंडल के चारो और आट क्लाउट का होना भी इसी और इशारा करता है न्यू गिनी के सिंगेंग जंगली कुत्ते के नसलों को एकस्टिंक्ट मान लिया गया था लेकिन अब लिये गए डियने सेंपल से ही बता चलता है कि न्यू गिनी आईलेंड के दूसरी ओर यह प्रजाती अभी भी मौझूद हो सकती है यह जंगली कुत्ते डिंगों की तरह दिखते थे और यह बहुत जोर जोर सिखाते थे कई इस्थानी रहवाचियों ने घने जंगलों के पास इनकी गाने की आवाजे सुनी ही नासा का एक पुराना स्पेस क्राफ्ट रत्वी के वाई मंदल में आकर जल गया जिसे वेग्यानिक एक मीटियरोइट समझ रहे थे दरसल में वह नासा द्वारा स्पेस पे छोड़ा गया स्पेस क्राफ्ट ओजी ओवन था जिसे 56 साल पहले नासा नए इस पेस पी फेस पे भेजाता वेग्यानिकों ने पहला Intermediate Mass Black Hole को डिटेक्ट किया वेग्यानिकों ने अब्सर्द किया कि दो छोटे Black Holes के आपस में रिकाइने से एक Intermediate Mass Black Hole का जन्म होआ और अब तक की रिकार्ड की गई सबसे तीवर ग्रेविटेशनल वेव उतन हुई इस नए जन में ब्लेक होल का मास एक सो बैयाली सोलर मास नापा गया वेग्यानिकों की टीम जो की लीगो साइंटिस्ट टीम और वर्गो कोलेबरेशन के नाम से जान जाती है नहीं एक होच की है आपकी फेवरेट जीन्स समुद्र को परदूशित कर रही है आज कल भरही जीन्स का फैशन बढ़ता जा रहा है लेकिन वेग्यानिकों ने जो कि ब्रेस्ट केंसर सेल को डस्ट कर देता है हम इसे लगवख सभी को मध्वक्की ने कभी न कभी डंक जरूर मारा हुगा जिससे भयानक जिलन और सूजन हो जाती है लेकिन अब एक नए रिसर्च में पत्चला है कि मध्वक्की के इसी जहर में एक ऐसा अनोखा मॉल्यक खोजा है और सुरक्षित है प्रत्वी जिसे हैबिटबल जोन प्लानेट्स के लिए लेकिन वे गलते हबल स्पेस टेलिस्कोप से किये गए नए रिसर्च से यह बात निकल कर सामने आई है कि हमारे परोस में स्थित रेड ड्वार्फ स्टार सिस्टम जी जे एट एट सेवन प्रत्वी जिसे ग्रहों के लिए का सेफ नहीं है यह इतना शानत नहीं है जिसे कि पहले सोचा गया था इस रेड ड्वार्फ के दो एक्सो प्लानेट भी है हमारी गेलक्सी मिल्की वेकिक सबसे करीबी दोस्त गेलक्सी एंड्रोमेडा के चार और एक विशाल का हालो पाया ऑगया जो की गर्म गेस का बचे करना गेलक्सी के चार और पाये जाने वाले इस गैलिकसी से भी बड़े रeping काश-वाष्ट के दाएरे में फीले इस बादल को एग्यानिकोंने सी जी एम नाम दिया है सरक्म गेलेक्टिक मीडियूम यह द्रश की होता है विग्यानिक कहते हैं कि एक गेलेक्टिक इवल्यूशन के लिए रहे होता है क्वाजार्स भी ट्विंकल करते हैं ऐसा लगता है कि आप पुराने कुट्टे को नई ट्रिक्स दिखा सकते हैं पचास साल पुराने रेडियो टेलिस्कोप को अपगरेट करने पर एस्ट्रोनमर्स ने उसकी साहिता से एक दर्जन रेयर क्वाजार्स खोज निका ले क्वाजार्स उनिवर्स में काफी दूर स्थेद रेडियेशन के पाउरफुल सोर्स होते हैं अपने आप बन रहें भायान अगटे साइबेरिया के मैदान में मीधेन येसका एक बड़ा गुबार विस्फोटित हुआ जिससे कि 50 मीटर गहरा गंटा बन गया साइबेरियन पर चला कि से क्लो मीटर दूर तक पत्थर बर्फ के टुप्ले विस्फोट से चार और विखर गए शुक्र है उस वक्त हुए आसपास नहीं था सोलर सिस्टम पिशले 3300 साल से एक सूपर नुवा के मलबे से होकर गुजर रहा है हमारे सूरी के साथ हमारी प्रत्थवी वसभी ग्राय एक महायातरा पर निकले हुए पूरा सोलर सिस्टम मिल्की वे में गोंग रहा है दोस्तों इसका मतलम यह हुआ कि जब डाइनसोर्स इ प्रत्वी का सामना कई बार सूपरनुवा की डस्ट और मल्वे से हुआ है इसके निशान हमें प्रत्वी की गहराई में स्थी चट्टानों से मिल रहे हैं कि एस्टरोनुमर से मिले हैं ड्यल क्वाजार बहुत रेर होते ही ए बडिंग अगलेक्सि के केंदर में एक सूपर मेशिव लेक होलों होता है हमारी मिलिक Dana गए है कुछ सूपर में हो शांत होते हैं कुछ भारी मत्रम Mirization emission करते हैं इसकी चमक तुप्ली गेलेक्सी से भी ज्यादा हो जाती इन यहSब क्वाजार गेलेक्सीज कहते हैं कि एक क्वाजार करें दिखियना तो आम बात है लेकिन इस्टरणॉ levant Oh done डूवियूल कौजार्स मिले हैं वेंग्यानिक सोच रहे हैं कि 2 कौजार्स भी आपस में टकरा सकते हैं अगर हां तो इससे क्या होता होगा तो दोस्तों इन हेरान कर देने वाले साइंस न्यूज स्टोरीज को सुनकर आपके दिमाग में क्या क्या थौर्ट्स आए हैं प्लीज हमारे साथ कमिट्स में डिसकस जरूर करें